Hello friends, welcome to my channel. Laddu बनाएंगे गेहूं के आटे से। यह है एक कटोरी गेहूं का आटा, यह है एक कटोरी अखरोट, यह है एक कटोरी काजू, यह है एक कटोरी बड़ा बादाम। बड़ा बादाम को हम फुलाकर उसका छिलका निकालकर और इसे धूप में एक दिन हल्का सा सुखा देंगे तो ये ऐसा हो जाएगा। यह है आधा कटोरी गोंद और ये है एक कटोरी से थोड़ा कम कसा हुआ नारियल। ये घर में कसा हुआ नारियल है, इसे घर में हम कसे हैं। चाहे तो हम बाज़ार से नारियल का पाउडर ले सकते हैं, नारियल का चूरा, लेकिन ये ताज़ा कसा हुआ है सूखा नारियल का, तो इससे अच्छा स्वाद आएगा। और ये है एक बड़ा कटोरी पीसी हुई चीनी। जिस कटोरी से हम आटा लिए थे उसी कटोरी से चीनी लेंगे। और इसके लिए हमें चाहिए होगा देसी घी। ये घी है। सबसे पहले हम लोग कढ़ाई गर्म करेंगे और इसमें घी डालेंगे। घी गर्म हो गया है। अब इसमें हम लोग एक ये बादाम जो सूखा हुआ था, एक कटोरी बादाम डाल देंगे और इसे हल्का सा हम लोग तल लेंगे। देखिए ये हल्का फ्राई हो चुका है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारे ड्राई फ्रूट हल्का हल्का घी में तल लेंगे। ये काजू है, काजू भी हमारा हो गया है। अब इसे भी निकाल लेंगे। अब अखरोट डालकर तल लेंगे। किसी भी ड्राई फ्रूट को हमें ज़्यादा नहीं तलना है, बस हल्का सा घी में भूनना है इसे। हल्का सा कलर चेंज हो जाए बस निकाल लेंगे। देखिए ये भी हो गया है, अब इसे भी निकाल लेंगे। इसी घी में अब गोंद हम लोग तल लेंगे थोड़ा थोड़ा करके। ये बिल्कुल पॉपकॉर्न के जैसा हो जाता है। अब इसे निकाल लेंगे।
ये देखिए बिल्कुल पॉपकॉर्न के जैसा हो गया है, चूर हो जाता है। इसी तरह से हमें गोंद तलना है, इतना ही। सारी चीज़ों को तलने के बाद इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे और इसे हम लोग या तो ईमान दस्ते में इसे दरदरा कूट सकते हैं या फिर मिक्सर में भी इसे दरदरा पीस लेंगे, क्रश कर लेंगे इसे। बिल्कुल ऐसे ही चूर हो जा रहा है। या तो इसे बेलन से भी कर सकते हैं या ये खल में डालकर ईमान दस्ता जिसे बोलते हैं लोग, उसमें भी डालकर कर सकते हैं। और ये नारियल नारियल को हमें नहीं तलना है, इसे इसी तरह मिलाएंगे। देखिए इस अगर हम ईमान दस्ता में नहीं इसे चूर सकते हैं तो इस तरह सिलबट्टे पे हम लोग इसे मोटा पीस लेंगे। इस पे आराम से हो जाएगा, जैसा हम चाहते हैं बिल्कुल वैसा ही होगा। मिक्सर में पीसने से थोड़ा ज़्यादा पीस जाता है, लेकिन इस पे एकदम छोटे छोटे टुकड़े हो जाएंगे इसके। थोड़ा मेहनत लगेगा लेकिन रिजल्ट अच्छा होगा। देखिए इस तरह से सिलबट्टे पे इसे मोटा हम लोग पीस लेंगे। देखिए बिल्कुल ये बारीक नहीं हुआ है, हमें इसी तरह का चाहिए। देखिए इस तरह से हमें सारे ड्राई फ्रूट मोटा पीस लेना है। वापस इसी कढ़ाई में अब आटा भूनेंगे, जिससे आटे आटा अच्छा से भून जाएगा। ये आटे का कलर हल्का चेंज हो गया है। इस समय हम लोग इसमें थोड़ा घी डालेंगे।
इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक ही बार ज़्यादा घी डालने से आटा अच्छा से भूनेगा नहीं, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे तो ये अच्छे से भूनेगा। ये आटा भून गया है, इसमें थोड़ा घी अभी और डालेंगे। आग को हम लोग धीमा कर देंगे जिससे ये जले नहीं। थोड़ा सा घी और डालते हैं जिससे laddu आराम से तैयार होगा। और बाकी तो ड्राई फ्रूट में हमारा घी है ही। और इसमें एक एक करके हम लोग ड्राई फ्रूट सारे मिक्स करेंगे। ये गया काजू और ये अखरोट। इसी तरह से काजू, गोंद, चीनी पीसा हुआ एक कटोरी, इसे डालकर मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये सारा चीज़ हमें गर्म आटे में ही मिक्स करना है। अगर घी हमें कम लगेगा तो ऊपर से हम डाल सकते हैं। इसमें कसा हुआ नारियल भी डालेंगे। इसी तरह से इसे इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये भी गर्म है, चेक करते हैं ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा, इसके बाद ही इसका laddu हम तैयार कर पाएंगे। गर्म में भी हम इसे बना सकते हैं laddu, लेकिन ये बहुत ही गर्म है।
हमारा laddu देखिए तैयार हो गया। इसी तरह से हमें सारे laddu तैयार करने हैं। एक और मैं आपको बना के दिखाती हूँ आप लोगों को। ये बहुत ज़्यादा ही गर्म है। छोटे laddu छोटा बड़ा जैसा भी हम चाहे अपने पसंद से बना सकते हैं। देखिए
देखिए इस तरह से हमारा सारा laddu तैयार होगा। तो बस सर्दी से बचाइए। इस तरह से हम laddu बनाकर अपने बच्चों को तंदुरुस्त रख सकते हैं, खुद भी तंदुरुस्त रह सकते हैं इसे खाकर। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और मैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।